नमस्कार दोस्तों, मैं निशा सिंह आपके अपने यूट्यूब चैनल PARIKSHA MANIA में स्वागत करती हूँ। और जैसा कि हम जानते हैं, मैं सेम मतलब अगर बात करें सेम ही चीज़ कहती हूँ क्योंकि एग्ज़ाम बहुत पास आ रहा है आपका। एग्ज़ाम अब तो आज आज जो ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर हो गया है और जैन में आपका एग्ज़ाम है, तो आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम है नहीं। तो जितना आप, मैं वही अगेन एंड अगेन बोलूँगी कि आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट रहेगा, ठीक है। तो उसके साथ स्टार्ट करते हैं हम क्लास आपका। और ये आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर वन निशा सिंह के साथ, तो इसको फटाफट से इसका आंसर मुझे बताएं, कमेंट जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करें कि इसका आंसर क्या होगा। एक बार क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट ले लें आप और फिर रिप्लाई करें जल्दी से इसका, क्योंकि मैं इसको क्वेश्चन थोड़ा सोच रही हूँ छोटा कर लेते हैं इस क्वेश्चन को हम, अगर हो जाता है तो। या विजिबल है ना बच्चों, एक बार देखो और मुझे बताओ, ठीक है। तो एक बार आपने क्वेश्चन पढ़ लिया होगा, उम्मीद करती हूँ। तो क्वेश्चन क्या है हमारा बच्चों, एक पुस्तकालय में केवल एक शब्दकोश है, मतलब शब्दकोश मतलब डिक्शनरी है, ठीक है। एक पुस्तकालय मतलब एक उसमें क्या है, एक डिक्शनरी है एक कॉलेज में और उसमें, जिसका उपयोग छः छात्र एक के बाद एक यानी कि P Q R S T U इस तरीके से किया जा रहा है, ठीक है। उसके बाद एस इसे क्यू के तुरंत बाद तथा पी के पहले उपयोग करेगा, टी इसे आर के तुरंत बाद तथा यू के पहले उपयोग करेगा, ठीक है। आर आर शब्दकोश को पी के बाद उपयोग, ठीक है। सबसे अंत में से पूछा क्या है कि सबसे अंत में शब्दकोश का उपयोग यानी कि जो डिक्शनरी है उसका उपयोग कौन कर रहा होगा, और ये पुस्तकालय का मतलब लाइब्रेरी, ठीक है, इसके बारे में बात कर रहा है ये। तो हम अगर हम इस, इस तरीके से बात करें सिंपल, अभी आ, सिर्फ यानी कि यहाँ से पढ़ते हैं, चलो इसने बोला कि ये इतने कितने लोग हैं टोटल, छः हैं, छः लोग हैं, ठीक है, छः लोग हैं ना ये। उसके बाद इसने बोला यहाँ पे क्या बोला है, एस क्यू के तुरंत बाद तथा पी के तुरंत तुरंत पहले उपयोग करेगा, यानी कि एस जो है, अगर हम इसको ऐसे लिखते हैं बच्चों, एस जो है क्यू के तुरंत बाद, तो क्यू के तुरंत बाद, जस्ट वेट, क्यू के तुरंत बाद एस इसका यूज करता है, एस इसे क्यू के तुरंत बाद तथा पी के पहले, तो पी के पहले उपयोग करता है, इसने ऐसा बोला, तो हमने उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ये सिचुएशन जो भी इन्होंने बोला हम उसके अकॉर्डिंग इसने किया, ठीक है। उसके बाद इसने क्या बोला है, टी इसे आर के तुरंत बाद, ना तो हमारे पास टी है ना ही आर, इसको अभी यहीं छोड़ेंगे, तथा यू के पहले उपयोग करेगा, ना हमारे पास यू, देखिए टी आर और यू हमारे पास तीनों की ही यहाँ पे कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, तो इसको हम अभी होल्ड करेंगे इस स्टेटमेंट को, ठीक है। उसके बाद ये क्या बोल रहा है बच्चों, आर शब्दकोश को पहले आर शब्दकोश को पी के पहले, यानी कि यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, पी, और हमारे पास हमने पी यहाँ पे लिया हुआ है, ठीक है। आर शब्दकोश को पी के बाद उपयोग करेगा, आर जो शब्दकोश को यानी कि आर, यानी कि यहाँ पे आर शब्दकोश को पी के बाद उपयोग करेगा, तो हमने पी के बाद लिख दिया यहाँ पे, ओके। उसके बाद अब हम इस वाले इसको लेंगे, ठीक है। ये क्या बोल रहा है, टी इसे आर के तुरंत बाद, टी से आर के तुरंत बाद, यानी कि टी यहाँ पे होगा, आर के तुरंत बाद तथा यू के पहले उपयोग करेगा, तथा यू के पहले उपयोग करेगा। एक बार इस स्टेटमेंट को देखें और उसके अकॉर्डिंग आप ये सिचुएशन यहाँ पे जो भी इसने बोला है उसके अकॉर्डिंग एक बार आप करके देखें, ठीक है। अब उसने पूछा क्या है कि सबसे अंत में शब्दकोश का यूज़ कौन करेगा, यानी कि सबसे अंत में जो डिक्शनरी है उसका यूज़ कौन करेगा, इसने ये पूछा है। अगर हम देख पा रहे हो तो सबसे अंत में कौन यहाँ पे यूज़ कर रहा है बच्चों, सबसे लास्ट में इसका जो यूज़ कर रहा है वो यू कर रहा है, कौन कर रहा है, यू। तो उसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर ये फोर्थ हो जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में कुछ भी था कुछ भी नहीं, बस जो जो इसने बोला है उसके अकॉर्डिंग बिठाते जाओ। अगर लगता है कि आपको जब हमने चीज़ें यहाँ पे हम लोग रख देते हैं, लाइक यहाँ पे पी था तो उसके बाद यहाँ पे हमें कोई भी स्टेटमेंट, हमने जो टी और आर का जो स्टेटमेंट होल्ड किया था वो इसीलिए किया था क्योंकि हमारे पास आर और टी की कोई भी हमारे पास इन्फॉर्मेशन नहीं थी। हमने इसको होल्ड करने के बाद नेक्स्ट स्टेप किया तो हमने देखा कि पी की हमारे पास इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि उसने बोला कि आर जो शब्द को पी के तुरंत बाद बैठा है, तो हमने यहाँ रखा। उसके बाद हम जो स्टेटमेंट होल्ड किया था उस पर हम वापस गए, सॉल्व किया और हमारा आंसर आ गया, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन है बच्चों इसमें कुछ नहीं है। यहाँ पे इसने दे रखा है एक वर्ड कॉन्कोलॉजी, उसने यहाँ पे इस तरीके से रिप्रेजेंट किया है। अब पूछ क्या रहा है ये, ये पैलीग्राफी को क्या बोल रहा है, इसका क्या होगा, इसने पूछा है, ठीक है। अगर आप देख पा रहे होंगे इसको तो इसने यानी कि ये जो वर्ड हमें दे रखा है कॉन्कोलॉजी, यानी कि इसने यहाँ से लिखना स्टार्ट किया, उल्टा इसने यहाँ से इस वर्ड को यहाँ पे लिखा है। देखो वाई यानी कि Y G O L O C N O C, यानी कि उसने पूरा का पूरा एज it is यहाँ पे उल्टा इसको कर दिया है। तो सेम हम यहाँ से करेंगे, यानी कि अगर हम इस तरीके से जाएंगे, यहाँ से अब वाई उल्टा लिखेंगे तो वाई एच पी, यानी कि अब हम इसको उल्टा यहीं से लिखेंगे उल्टा। अगर इसके अकॉर्डिंग हम देख रहे हैं ऑप्शन में वाई एच, देखो वाई एच पी, पी के बाद आना चाहिए था यहाँ पे ए, तो यानी कि ये ऑप्शन खत्म हो गया। वाई एच पी के बाद ए आ गया, ठीक है, R G O E A L A P, यानी कि ये आपका ऑप्शन नंबर ये सेकंड हो जाएगा। यानी कि बस जैसे इसने यहाँ से दिया और उसी के बाद यहीं से उल्टा इसने लिखना स्टार्ट कर दिया, ठीक है, Y H P A R G O E A L A P, इस तरीके से इसने वापस लिखना स्टार्ट किया, ठीक है। इस क्वेश्चन में कुछ नहीं था, नेक्स्ट चलते हैं। ये सारे के सारे बच्चों प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, सारे के सारे, और ये हमने कहीं भी <clears throat> एक्स्ट्रा क्वेश्चन नहीं लिए, सारे के सारे प्रीवियस ईयर है। तो आप देख पा रहे होंगे कि प्रीवियस ईयर बहुत टफ नहीं है, बस प्रैक्टिस आपको चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। ये क्या दे रखा है हमें, यहाँ पे देखते हैं, अगर हम इनका डिफरेंस लेते हैं, इनका अगर अठारह में सात के तो कितने बचेंगे बच्चों, ग्यारह। इसका डिफरेंस कितना हो जाएगा, बाईस, इसका डिफरेंस थर्टी थ्री। और अगेन हम यानी कि अगर हम यहाँ बात करेंगे, देख रहे हैं कि 11 का टेबल बन रहा है ये, ठीक है। तो 11 के टेबल के अकॉर्डिंग यहाँ पे कितना आना चाहिए, 44। अगर 44 इसमें ऐड करते हैं तो कितना हो जाएगा ये 44 अगर ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा आपका चार और तीन सात हो जाएगा, और चार और सात कितना हो जाएगा, ग्यारह। तो उसके उसके अकॉर्डिंग आपका कितना हो जाएगा, वन वन सेवन। तो आपका ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा डबल वन सेवन के एक सौ सत्रह, ठीक है, one hundred seventeen. Clear. Next चलते हैं। ये आपका नॉन नॉन वर्बल से रिलेटेड क्वेश्चन है, इसको बताएं, ये तो कुछ इसमें है ही नहीं, जो भी आपको दे रखा है इसको बनाओ एक बार। अगर हम इसको ऐसे करते हैं, यानी कि पहले ये वाला बना लेते हैं, इस तरीके से बना, ठीक है, जस्ट वेट, यानी कि अगर हम इसको ऐसे, then ये, ठीक है, ये इस तरीके से है। और अगर हम बात करें इसकी, तो यहाँ पे देखो कोई ऑप्शन है ऐसा जिसमें ऐसा बन रहा है, ये हमारे पास ऑप्शन जो है आपका ऑप्शन नंबर ये सेकंड है, ठीक है, क्लियर हुआ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करें, इसको बताएं जल्दी से कैसे सॉल्व करेंगे इसको आप। कितना दे रखा है ये, इसने यहाँ पे इसका जो भी हमें सीरीज दे रखी है इसके आगे हमें पूछा कि यहाँ पे कितना आएगा। देखो अगर हम इसको कर रहे हैं पंद्रह और उन्नीस के बीच का डिफरेंस कितना आ रहा है, चार, ओके। इन दोनों के बीच का डिफरेंस इनके पंद्रह में से नौ गए तो कितने बचेंगे, छः, और दो में से इनके एक गया तो एक, यानी कि ये कितना हो गया सिक्सटीन, और यहाँ पे यानी कि ग्यारह में से पाँच गए तो छः बनेगा, और तीन में से छः में से तीन गए तो तीन, यानी कि अगर देख रहे हैं आप तो ये कितने का, दो का स्क्वायर हो रहा है ये, ये चार का स्क्वायर हो रहा है ये, ये छः का स्क्वायर हो रहा है बच्चों। तो हमें हमें ये पता चल गया कि यहाँ पे कितने का स्क्वायर आएगा, आठ का स्क्वायर है, क्योंकि दो चार छः आठ इस तरीके से चीज़ें जा रही हैं। तो इनके आठ का स्क्वायर कितना होता है, सिक्सटी फोर होता है। अब सिक्सटी फोर को इसमें ऐड करो, चार और एक पाँच हो जाएगा यहाँ पे, और छः और सात कितना हो जाएगा, थर्टी, कितना हो थर्टीन हो जाएगा, ठीक है। तो आपके उसके अकॉर्डिंग 135 ऑप्शन में है, आपके पास 135 ऑप्शन में है, और जो कि ऑप्शन नंबर फोर्थ है, ठीक है, क्लियर हुआ। तो कितना आएगा यहाँ पे 135। इसमें हमने देखा था कि जब डिफरेंस, यानी कि हम जब इसको डिफरेंस कर रहे हैं, इनको इनका डिफरेंस ले रहे हैं तो चार का, सोलह का, छत्तीस का, इस तरीके से डिफरेंस आ रहा था। यानी कि ये हमें पता चला कि दो का स्क्वायर चार होता है, चार का स्क्वायर सोलह, छः का स्क्वायर छत्तीस। तो हमें ये पता चला कि आगे जो सीरीज जा रही होगी वो आठ का जा रहा है, ठीक है, आठ, तो आठ का स्क्वायर किया हमने चौंसठ हो गया, सिक्सटी फोर हमने इसमें ऐड किया सेवेंटीन, तो वन थर्टी फाइव हो गया, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम।
ये आसान क्वेश्चन है, बताओ इसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखो ये क्या है, भारत, विशाखापट्टनम और आंध्र प्रदेश। जैसे कि हम जानते हैं भारत, ठीक है, ये भारत, भारत के अंदर क्या आएगा बच्चों, आंध्र प्रदेश, और आंध्र प्रदेश के अंदर भी क्या है आपका, विशाखापट्टनम है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर ये सेकंड हो जाएगा। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ तो बताएं इसमें क्या है। हम्म हम्म इसके बाद क्या है यहाँ पे, यहाँ पे क्या बोला है, झगड़ा। झगड़े का मतलब युद्ध, मतलब झगड़ा और युद्ध दोनों एक दूसरे के सिनोनिम है। तो सेम इच्छा का मतलब इच्छा होगी, इनकी इच्छा का मतलब तमन्ना, ठीक है, ये दोनों एक दूसरे के सिनोनिम हो जाएंगे। क्लियर? इसको पता है जल्दी से। आ, ये आपका सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है बच्चों। कौन सा क्वेश्चन है ये? सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है। और आपके एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन सिटिंग अरेंजमेंट के आते ही आते, ठीक है। तो आप कोशिश करो कि सिटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चन ज़रूर करें और उससे क्या होगी, आपकी प्रैक्टिस बनेगी सिटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चन करने से, ठीक है। तो ये बोल क्या रहे, आठ दोस्त हैं, टोटल कितने मेंबर्स हैं, आठ हैं। ठीक है, दोपहर के लिए, दोपहर के भोजन के लिए एक गोल मेज पर कैसे बैठे हैं कि एक गोल मेज पर बैठे हैं जी। ओके, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ। अगर भोजन के लिए बैठे तो सबका मुंह अंदर की तरफ होगा, ठीक है, ये कॉमन सेंस की बात है, सबका मुंह एक अंदर की तरफ होगा क्योंकि भोजन के लिए बैठे हैं। ओके, एफ जो है ए के सामने बैठा है, मान लो ए यहाँ पे है तो एफ यहाँ हो जाएगा, ठीक है, हमने मान लिया क्योंकि इसने बोला है एफ जो है ए के सामने। सामने का मतलब बच्चों ये होता है एकदम, उसने बोला सामने का मतलब एकदम सामने। अगर यहाँ पे ए है तो यहाँ पे एफ है, अगर मान लो हम ए, ए को यहाँ रखते तो एफ यहाँ आता, अगर हम ए को यहाँ रखते तो एफ यहाँ आता, एकदम सामने उसने, इनके सामने का मतलब एकदम सामने, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद इसने क्या बोला है, ए जो है एफ के सामने है और बी के दाएं तीसरा है। अगर इनकी एक ही बात है तो बी के दाएं तीसरा मतलब बी यहाँ यहाँ पे होगा तो बी का दाएं तो एक दो तीन, तो ये यहाँ पे तीन हो जाएगा, इनकी बी के दाएं, तो हमारा बी अगर इस तरफ मुंह है हमारा तो वो राइट साइड तो एक, इनकी एक दो तीन, बी के दाएं, इनकी बी का राइट थर्ड है वो, ठीक है, तो उसके ठीक है हमने यहाँ रखा उसके, उसके बाद जी एफ और डी के बीच में कहाँ पे है, जी जो है एफ और डी के बीच में, हमारे पास ना तो अभी, अच्छा ठीक है, जी जो है कहाँ पे, एफ और डी के बीच, तो हमारे पास एफ है, एफ की इंफॉर्मेशन है, यानी कि डी यहाँ हो जाएगा तो यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका जी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसने बोला है एफ और डी के बीच में कौन है बच्चों, जी है, हमने रख दी, ओके। उसके बाद एच डी के बाएं ओर है, ये एच जो है डी के बाएं ओर, सॉरी किसके बाएं ओर है ये, एच जो है डी के बाएं ओर। अगर एच इस तरफ मुंह करके बैठा, एच डी का बायां कहाँ हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा, यानी कि एच जो है डी के बाएं ओर हो गया, ठीक है। उसके बाद इसने बोला ई जो है सी और ए के बीच में है, अगर ए यहाँ पे है तो यहाँ पे ई हो जाएगा और यहाँ पे सी हो जाएगा, यानी कि ई जो है ए और सी के बीच में है। इतनी एकदम सिंपल पजल थी, बिल्कुल कुछ था ही नहीं इस, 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 इमेज इसमें, ठीक है। तो एकदम इजी थी, बस आपको चीज़ें देखनी है, जैसे जैसे वो बोलता जाए वैसे वैसे आप करते जाओ, ठीक है। अब उसने पूछा क्या है, उसने पूछा है ए के दाएं तीसरा, यानी कि ए के राइट में थर्ड नंबर पे कौन होगा, ए का राइट थर्ड। अगर हम बात करें इस तरीके से, अगर ए इधर बैठा तो ए का राइट थर्ड ये वाला जो है वन टू थ्री, इनके ए का राइट थर्ड आपका हो जाएगा बच्चों जी, तो ऑप्शन नंबर आपका सेकंड हो जाएगा। क्लियर हुआ? क्योंकि इसने पूछा क्या है ए का राइट थर्ड, तो अगर ए का मुंह इधर है तो वन, यानी कि उसका राइट कौन सा हो जाएगा, एक दो तीन, ये वाला पार्ट हो जाएगा राइट, तो उसके अकॉर्डिंग कौन सा जाएगा वो थर्ड, यानी कि second option number second जी वाला, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हम्म, ये आपका पेपर फोल्ड से रिलेटेड क्वेश्चन है। कहाँ से, कि अगर कोई भी हमें दे रखा है तो इसको, ये जो हमें दे रखा है इसको फोल्ड करना है, क्या करना है, इसको फोल्ड करना है, तो उसके अकॉर्डिंग ये कहाँ पे अगर देख पा रहे होंगे तो कौन सा क्वेश्चन हो जाएगा। देखो अगर इसको फोल्ड करोगे तो यहाँ पे तो इस तरीके से आएगा आएगा, ठीक है, जिसमें से ये ऑप्शन खत्म हो गया। देखो दूसरा अगर ये एक यहाँ पे ये भी तो है ना, इधर भी, यानी कि ये इधर जाएगा ही जाएगा, यानी कि ये भी ऑप्शन खत्म हो गया, ये भी ऑप्शन खत्म हो गया, बचा कौन सा हमारे पास, सेकंड, कौन सा बचा सेकंड। अब इसको आप फोल्ड करके देखो, देखो एक बार ये आ रहा है कि नहीं आ रहा, ये इधर जाएगा और ये इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर ये सेकंड हो जाएगा। क्लियर? तो चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें तो कुछ है ही नहीं बच्चों, ये आपको सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन पे यहाँ पे जो ऑप्शन दे रखे हैं उसमें पुट करो और इसका आंसर निकालो, ठीक है। तो देखते हैं, यहाँ पे दे रखा है 24। देखो जब भी मैंने क्या बोला कि अगर आपको क्वेश्चन दे रखे हैं सबसे पहले डिवाइड वाले चेक करने होते हैं, ठीक है। बट अगर हम इसमें देख पाए तो यहाँ पे अगर हम डिवाइड को चेंज करेंगे बच्चों, अगर हम डिवाइड को चेंज करेंगे तो यहाँ पे जैसे मान लो इसको डिवाइड और मल्टीप्लाई को चेंज किया, मैंने डिवाइड की जगह यहाँ रख दिया मल्टीप्लाई और मल्टीप्लाई की यहाँ पर रख दिया डिवाइड, ठीक है। अब इसको सॉल्व करो एक बार, चेक कर लेते हैं कितना है ये, 24 प्लस का two as it is, multiply की जगह आगे डिवाइड और ये माइनस सिक्स मल्टीप्लाई थ्री। अब इसको सॉल्व कर रहे हैं हम तो कितना 24, ये वन हो जाएगा आपका माइनस का, ये कितना हो जाएगा प्लस का वन हो जाएगा ये, और कितना छः तीन अठारह माइनस का एटीन हो जाएगा। तो ट्वेंटी फाइव माइनस का एटीन अगर करेंगे तो क्या हमारे पास ट्वेंटी टू आएगा, नहीं आएगा, यानी कि ये ऑप्शन एलिमिनेट हो गया हमारा, ठीक है। दूसरा ऑप्शन चेक करते हैं। अब देखो यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हो ना बच्चे, यहाँ पे जो डिवाइड दे रखा है ना, यहाँ पे आराम से इसको डिवाइड कर पा रहे हो, तो आप इसको डिवाइड को मत छेड़ो। बाकी हम देख लेते हैं कि इसमें कौन सा ऑप्शन है जो इसको सॉल्व करेगा। डिवाइड है ना, ये तीन यानी कि छः जो है तीन को आराम से डिवाइड कर पा, तो इसको अभी मत छेड़ो। तो हम एक ऑप्शन चेक करते हैं, ऑप्शन देखते हैं थर्ड वाला।
अगर ये ट्वेंटी फोर है, प्लस और माइनस को चेंज कर लेते हैं, यानी कि ट्वेंटी फोर प्लस की जगह माइनस आ जाएगा, टू इंटू टू और यहाँ पे प्लस हो जाएगा, ये सिक्स डिवाइड बाई थ्री है, ठीक है। अब इसको ट्वेल्व करो, ट्वेंटी फोर माइनस का दो दूनी कितना हो जाएगा, दो दूनी चार हो जाएगा, और ये प्लस का, जब इसको डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा, ये आपका दो हो जाएगा। अगर देखो बीस में से चार गए तो कितने बचेंगे, बीस, और ये प्लस का दो कितना बचेगा, यानी टोटल कितना हो रहा है आपका ट्वेंटी टू, यानी कि उसी के बराबर हमारा आ गया, यानी कि हमारा जो एल एच एस है is equal to R H S हो गया ट्वेंटी टू, जो कि ऑप्शन नंबर आपका थर्ड है। बाकी ऑप्शन को आपकी चेक करने की ज़रूरत नहीं थी। इसमें क्या करना है, जब भी आपको इस तरह के क्वेश्चन आए बच्चों, अगर हमें हमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग काम करना है, अगर ऑप्शन में डिवाइड वाला ऑप्शन है, सबसे पहले आप डिवाइड वाले ऑप्शन को रख के देखो, बट यहाँ पे ऑलरेडी डिवाइड है और ये ईजिली डिवाइड भी हो रहा है। अगर मान लो यहाँ पे छः है और यहाँ पे पाँच होता है जो कि डिवाइड नहीं होता, तो आप उसके अकॉर्डिंग इसको चेक करके देखते हैं, ठीक है, क्लियर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें क्या बताना है आपको, अलग बताना है कौन सा अलग है, यानी कौन सा असंगत है, ठीक है। अगर आप देख पा रहे होंगे बच्चों, <clears throat> Kabul, Vienna, Canberra, Bahrain, जैसे कि हम जानते हैं काबुल जो है ये अफगानिस्तान की कैपिटल है, ठीक है, ये अफगानिस्तान की कैपिटल है। ओके, वियना कहाँ की है बच्चों, ऑस्ट्रिया की। कहाँ की है ये, ये ऑस्ट्रिया की कैपिटल है। ओके, कैनबरा कहाँ की है, ये ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है। ये कहाँ की कैपिटल, ऑस्ट्रेलिया की, ठीक है। ये कहाँ की कैपिटल है, ऑस्ट्रेलिया की। और ये बह देखो, यानी कि ये सारी की सारी, यानी कि काबुल, वियना और कैन कैनबरा, ये सारी की सारी क्या है, ये कैपिटल हैं। बट ये बहरीन क्या है, एक देश, यानी कि क्या है, कंट्री के बारे में बात करते हैं। इसमें अलग पूछ रहा है कि अलग कौन सा हो जाएगा, तो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। क्यों? काबुल, वियना और कैनबरा, ये तीनों की तीनों क्या है बच्चों, ये कैपिटल हैं, और बहरीन क्या है, एक देश है, तो उसके अकॉर्डिंग ये तीनों कैपिटल है और एक देश है, तो इसमें अलग कौन सा हो जाएगा, बहरीन हो जाएगा। क्लियर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसमें कुछ नहीं है। देखो बच्चों, इसमें क्या है, ये हमें दे रखा है और इसको ऐड, यानी कि इसमें इनका नंबरिंग करके इनको ऐड कर, इसको जब ऐड किया तो 89 आया, ठीक है। तो सेम इसमें जब आप इसको ऐड करोगे तो देख लेते हैं कितना हो जाएगा। वी का मतलब कितना होता है, 22 होता है, आई का 9, आर का कितना हो जाएगा, आर का 18 और ओ का 15। देखो 15, यहाँ पे एक ओ, ये दो, तो 15 15 30 कर सकते हैं डायरेक्टली। ये कितना हो जाएगा आपका 30, ये आर का 18 हो गया, ये डायरेक्टली मैंने ओ और ओ एक साथ जोड़ दिए, 30 हो गया। एल का मतलब 12, जी का मतलब 7 और वाई का मतलब 25, ठीक है, इस तरीके से हो गया। अब इसको ऐड कर लो, 9 और 2 11, 11 और 8 कितना हो गया 19, 19 और 2 21, 21 और 7 28, 28 और 5 33, तीन यहाँ कह दी तीन, ठीक है, तीन दो पाँच छः और एक सात और तीन दस और दो बारह, कितना हो गया एक सौ तेईस, ठीक है। ऐड करके लिखना था, उसमें और कुछ भी लॉजिक और कोई भी इसमें वो नहीं है, रॉकेट साइंस कुछ भी नहीं है। तो बस इसको इनकी जो ये नंबरिंग, इसमें जो भी वर्ड रखा उसको नंबरिंग करके काउंटिंग करके यहाँ पे इसका आंसर निकालना है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा आपका 123, क्लियर। ये भी नॉन वर्बल से रिलेटेड क्वेश्चन है बच्चों, इसको कैसे सॉल्व करेंगे? इसको अगर आप देख पा रहे होंगे बच्चों तो इसको ना ये सिर्फ इसने क्या किया 45 डिग्री इसने घुमाया है। अगर इसको हम घुमाएंगे तो 45 डिग्री यहाँ घुमा, अगेन इसको घुमाया 45 डिग्री घूम गया, अगेन घुमाया 45, और इनके इसका मतलब ये फिर से 45 डिग्री घुमा रहे होंगे तो ये इस तरीके से ऊपर जाएगा, तो उसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर ये फोर्थ हो जाएगा। क्लियर? कौन सा हो जाएगा? फोर्थ, क्योंकि अगर आप इसको एक बार घुमाओगे 45 डिग्री तो यहाँ पे ये आपका ऑप्शन आ जाएगा। क्लियर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन बताएं इसमें क्या होगा। ये है 441, ये है 19, 19 का स्क्वायर होता है बच्चों 361, ठीक है। यानी कि इसमें कुछ तो ऐड किया है। अगर 19 में 19 में प्लस टू करते हैं, 19 में प्लस टू करते हैं और उसका स्क्वायर करेंगे, यानी कि 19 प्लस दो इक्कीस और 21 का स्क्वायर कितना हो गया ये 441, यानी कि सेम लॉजिक हम यहाँ लगाएंगे तो 17 है, 17 में प्लस टू करेंगे बच्चों और उसका स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका 17 प्लस टू नाइनटीन होता है और 19 का स्क्वायर हम यहाँ लिखेंगे तो कितना हो जाएगा आपको बच्चों 361। तो उसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर ये जाएगा फोर्थ, बस, ठीक है। इसमें कुछ था, कुछ भी नहीं था ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन इसको बताएं कैसे सॉल्व करेंगे जल्दी से। हाँ जी देखो, अगर इसको ऐड कर रहे हैं नौ और एक दस और पाँच पंद्रह, कितना हो गया ये पंद्रह। इसमें देखो नौ और एक ये कितना दस और एक पाँच पंद्रह, ठीक है। इसका ऐड पंद्रह हो गया, इनको ऐड करें तो ये पाँच और तीन आठ और सात पंद्रह, ये पंद्रह हो गया, सात और दो नौ और छः पंद्रह, ओके, छः और छः बारह और पाँच कितना हो गया, बारह और पाँच सत्रह, ठीक है, कितना हो गया सेवनटीन। तो उसके अकॉर्डिंग इनमें असंगत यानी कि भिन्न कौन सा है, यानी कि अलग कौन सा है, तो आपका ऑप्शन नंबर ये सेकंड हो जाएगा। इसमें अलग कौन सा है आपका ऑप्शन नंबर बी है। क्लियर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन करें। आ, ये सात दोस्त हैं, ओके, ये क्या कर रहे हैं देखते हैं, सात दोस्त एक P Q R S T U इस तरीके से एक पंक्ति में बैठे हैं, फिल्म देख रहे हैं, यानी कि एक स्ट्रेट लाइन में बैठे हैं और क्या कर रहे हैं, मूवी देख रहे हैं, ठीक है जी। अब इसने बोला है एस एक चरम छोर पर है, चरम छोर का मतलब एक, एक किसी भी एरि-, किसी भी एरिया में, ठीक है। एस कहाँ पे, एक छोर, एक एंड पे, मतलब चरम छोर मतलब एक एंड पे है। क्यू एस के दाईं ओर दूसरा बैठा है, ओके। जीरो नहीं है बच्चे, ये क्या है, ये ओ है, ये क्या है, ये ओ। ओ तथा क्यू के बीच, ओ तथा क्यू के बीच ओ तथा क्यू के बीच में पी बैठा है। चलो इसको बना ही लेते हैं। ये दे रखा है हमें टोटल कितने लोग हैं, सात, एक दो तीन चार पाँच और ये छः और ये सात, टोटल सात लोग हैं, ठीक है। अब इसने क्या बोला, एस जो है एक चरम छोर मतलब एक एंड में बैठा है, या तो एस यहाँ होगा बच्चों या फिर एस यहाँ होगा, हमें नहीं पता किस एंड पे। हम नेक्स्ट उसको स्टेप को पढ़ते हैं। इसने बोला क्या है, क्यू एस के दाईं ओर दूसरा बैठा है, यानी कि क्यू जो है एस के दायां, एस के दायां का मतलब बच्चों अब यहाँ पे लेंगे तो एस का बायां हो जाएगा, यानी कि हमें ये कंफर्म हो गया जो एस बैठा है यानी कि लेफ्ट हैंड साइड के एंड पे बैठा है, यानी कि यहाँ पे से एट एस जो है आपका रिमूव हो जाएगा। दूसरे नंबर बैठा था यानी कि यहाँ पे, और राइट साइड बैठा है यानी कि यहाँ पे, यानी कि एस जो है आ, नहीं क्यू जो है एस के राइट साइड बैठा है दूसरे नंबर पे। क्लियर, ओके। उसके बाद इसने क्या बोला है, ओ जो है ओ तथा क्यू के बीच में पी बैठा है, यानी कि ओ तथा क्यू के बीच में, तो ओ यहाँ पे यानी क्यू यहाँ पे है, यानी कि ओ यहाँ पे हो जाएगा, ओ तथा यानी कि ओ यहाँ पे हो जाएगा, ओ तथा क्यू के बीच में कौन बैठा है, पी बैठा है। तो हमने पी को बिठा दिया क्योंकि यहाँ पे ओ आएगा नहीं, यहाँ पे ओ आएगा नहीं, क्योंकि इसके बीच में एक और बंदा होना चाहिए, इसलिए नहीं, यहाँ पे ओ नहीं आएगा। तो ओ कहाँ पे आएगा, यहाँ पे। और उसने बोला क्या है, क्यू और ओ के बीच में कौन बैठा है, पी, तो हमने पी को बिठा दिया यहाँ पे। क्लियर। उसके बाद यू किसी छोर के अंत में नहीं बैठा है, यानी कि यू हमें ये कंफर्म हो गया, यहाँ तो एस है तो यू यहाँ पे नहीं बैठा है, ठीक है। उसके बाद इसने क्या बोला है, आर जो है टी के बाएं बैठा है, आर जो है टी के बाएं, यानी कि ये हमें कंफर्म हो गया, यू तो यहाँ पे नहीं होगा। अगर आर जो टी के बाएं तो यहाँ पे सिर्फ एक ही बंदा है, यानी कि दो बंदे सिर्फ हमारे पास दो ही स्पेस खाली है, दो जगह। बोला क्या इसने, आर जो है टी के बाएं है, तो आर यहाँ पे है क्योंकि टी का बायां है तो टी इस साइड होगा तो यहाँ पे आ जाएगा आपका आर। तो बची यहाँ पे जो पोजीशन बची है वो कौन सी हो जाएगी, यू की हो जाएगी। क्लियर। अब उसने बोला क्या है, पी के तुरंत दाएं, पी के तुरंत दाएं बगल में, यानी कि पी का, पी के राइट साइड में, बिल्कुल राइट साइड में कौन बैठा है, तो पी के राइट साइड में बच्चों कौन बैठा है, पी के राइट साइड में आपका ओ बैठा है। तो उसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर ये फोर्थ हो जाएगा। क्लियर हुआ। पी के राइट साइड में कौन बैठा है, ओ बैठा है, तो हमने डायरेक्टली हमने देखा जस्ट, अ, पी के राइट हमारा कौन है, ओ है, उसके अकॉर्डिंग हमने बैठाया, तो आपका आंसर कितना आया, ये आ गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसको या तो आप क्या करोगे, नंबरिंग कर लो, नंबरिंग नहीं करनी तो आप क्या करोगे, इसको डायरेक्टली कर लो। डायरेक्टली इन द सेंस जैसे कि यहाँ पे कितना है, डी के बाद ई एफ जी एच, यानी कि एक एक गैप आ रहा है। डी के बाद यहाँ पे आना चाहिए था ई, ई के बाद एफ, एफ के बाद यहाँ पे जी और देन एच, यानी कि एक के बाद एक आ रहा है। ठीक है, सेम यहाँ पे आई जे के एल और देन ये एम हो गया। ठीक है, यानी कि इसके अकॉर्डिंग ई के बाद यहाँ पे एफ, जी के बाद एच और एच के बाद यहाँ पे आई, यानी कि एक एक का गैप है, एक एक का गैप है। ठीक है, अब हम देखेंगे यहाँ पे कितना, अगर हम देखें यानी कि जी, यानी कि अब यहाँ पे एच के बाद यहाँ आई तो आई के बाद यहाँ पे क्या आना चाहिए, जे आना चाहिए, जे, ठीक है। जे के बाद के छोड़ेंगे तो एल आएगा, एल के बाद एक छोड़ेंगे, एल के बाद इनकी एल एम छोड़ेंगे एन आ जाएगा। तो उसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर ये सेकंड जा रहा है, ठीक है। ये तो हुआ एक तरीका कि एक एक गैप में आप इस तरीके से कर लो। दूसरा तरीका देखो कैसे है, यानी कि इसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर ये सेकंड हुआ। ये कितना है, डी कितना है बच्चों, चार है, एफ कितना है आपका छः है और एच कितना है आपका आठ है। तो आई कितना होता है नौ, के ग्यारह और एम तेरह, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे कितना है, चार से नौ, यानी कि पाँच बढ़ रहा है, छः से कितना जा रहा है ये ग्यारह, यानी कि पाँच जा रहा है, आठ से कितना तेरह, कितना जा रहा है पाँच। तो सेम आप उस तरीके से यहाँ पे कर लो। ये ई कितना होता है पाँच होता है, जी सात होता है, आई नौ होता है, ठीक है। इसमें ऐड करो आप बच्चों, इसमें अगर पाँच में कितना गैप है यहाँ पे, सेम पाँच का ही ऐड है ना, तो पाँच का ही गैप है, तो अगर आप इसमें चेक पाँच ऐड करो दस हो जाएगा, दस का मतलब कितना हो जाएगा जे हो जाएगा, ठीक है। अगर सात में आप पाँच ऐड कर सात पाँच बारह, बारह का मतलब कितना होता है एल होता है, आई यानी कि नौ, नौ का मतलब अगर नौ में आप पाँच ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा आपका फोर्टीन, फोर्टीन का मतलब आपका एन। तो उसके अकॉर्डिंग भी आपका आंसर कितना आया सेकंड ही आया, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप दो तरीके से कर सकते हैं, जिस जो भी आपको बेटर लगे उस तरीके से करो आप, क्लियर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, इस क्वेश्चन को देखो, इसको कैसे करेंगे। ये एक आपका सेम क्वेश्चन है और इसका बस बताओ कि इमेज जो है यहाँ पे इनमें से कौन सी इसमें आएगी। अगर आप देख पा रहे हो बच्चों, देखो ये फर्स्ट में ही आ रही है, यानी कि इस तरीके से ये गई है और ये इस तरीके से हो गया, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर ये फर्स्ट हो जाएगा, क्लियर। कुछ भी है इन क्वेश्चंस में? नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। ये अच्छा क्वेश्चन है, एक बार इसको आप बताओ, मैं इसको स्टार कर रही हूँ ताकि आप थोड़ा सा इसको समझ पाएंगे कैसे सॉल्व किया है क्वेश्चन। ये कितना है, फोर है ना, फोर का अगर मैं स्क्वायर कर रही हूँ बच्चों तो सिक्सटीन होता है, फाइव का स्क्वायर कर रही हूँ तो पच्चीस होता है, ठीक है। ये स्क्वायर मतलब फोर का स्क्वायर करने के बाद सिक्सटीन आया, ठीक है। फोर का स्क्वायर करने के बाद कितना आया, ये सिक्सटीन आया है, और जब मैं इनको ऐड करूँगी तो कितना आ रहा है, फोर्टी वन आ रहा है, ठीक है। सेम सिक्स का स्क्वायर किया थर्टी सिक्स आया बच्चों, एट का स्क्वायर किया सिक्सटी फोर आया, तो कितना हो गया आपको हंड्रेड हो गया, ठीक है। कितना हो गया आपका हंड्रेड हो गया। तो यहाँ पे करो, अगर मैं यानी कि फोर है ना, सेवन है, सेवन का स्क्वायर कितना हो गया फोर्टी नाइन, और यहाँ पे एटी फाइव, अगर मैं एटी फाइव में से फोर्टी नाइन माइनस करती तो पंद्रह में से नौ गए तो कितने बचेंगे बच्चों छः, और सात में से चार गए, तीन बचेंगे यानी छत्तीस, यानी कि थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स का स्क्वायर, थर्टी सिक्स किसका स्क्वायर है, सिक्स का, तो इनकी यहाँ पे कितना आना चाहिए, सिक्स आना चाहिए। क्यों? क्योंकि हमने इनका स्क्वायर, इनकी फोर का स्क्वायर किया, सिक्सटीन, फाइव का स्क्वायर किया, ट्वेंटी फाइव, तब जाके फोर्टी वन बना था। सेम सेम इनकी सेवन का स्क्वायर किया, फोर्टी नाइन अगर सिक्स का स्क्वायर करेंगे थर्टी सिक्स, फोर्टी नाइन और थर्टी सिक्स को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, एटी फाइव आएगा। तो उसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर ये सेकेंड हो जाएगा। क्लियर हुआ? ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम्म जल्दी बताएं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। ओके, और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, तो एक बार बताएं। देखो ये अगर हम इसमें कोई भी लॉजिक दे रहे हैं, यहाँ पे एस के बाद जी और जी के बाद एच, यानी कि देखो बड़े से छोटा, यहाँ पे छोटे से बड़ा, वहाँ पे भी बड़े से छोटा और यहाँ पे बड़े से छोटा, इस तरीके से। यानी यहाँ पे अगर देख पाए तो कोई इस तरीके से तो कोई लॉजिक नहीं लग रहा है। अब देखो इसमें लॉजिक क्या लग रहा है, इनका जो भी नंबर्स इनकी एडिंग, इनको क्या करो, आ, इनका नंबरिंग कर लो उन्नीस और ये सात और ये आठ, अब इनको ऐड कर लो, सबको ऐड करो, कितना हो जाएगा, पंद्रह, इनके आठ और सात पंद्रह, पंद्रह और उन्नीस कितना हो गया, पंद्रह और उन्नीस यानी कि नौ और पाँच चौदह, और ये कितना हो गया आपका थर्टी फोर, कितना हो गया ये आपका थर्टी फोर, ठीक है। इनका जो सम आ रहा है थर्टी फोर, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखो ये कितना है बीस, एच कितना आठ, नहीं एच कितना आठ और ये टी कितना आपका, टी बीस हो गया और एस आपका उन्नीस होता है, एस कितना होता है आपका उन्नीस, ठीक है। अब इनको ऐड करो, बीस और आठ अठारह हो गया, अठारह और उन्नीस कितना हो गया, आठ और आठ सोलह सत्रह, और ये कैरी इनकी थर्टी सेवन, ये कितना इनका समझो कितना, इनका सम कितना रहा बच्चों, वो थर्टी सेवन हो रहा है, ठीक है। इसका देखते कितना हो जाएगा, आठ और ये ग्यारह और ये पंद्रह, तो अब इसको ऐड करो, ग्यारह और आठ कितना हो गया आपका उन्नीस, और उन्नीस और पंद्रह चौंतीस, ठीक है। सेम यहाँ पे कितना हो गया नौ और ये पाँच और ये बीस, कि बीस और नौ कितने हो गए आपके उनतीस, उनतीस और पाँच चौंतीस। यानी कि अगर आप इस क्वेश्चन में देख पा रहे हो बच्चों तो इनकी जो सब इनकी जितने भी हमें अल्फ़ाबेट्स दे रखे हैं उनके हमने जब एडिंग की तो हमारे number thirty four thirty four, but एक हमारे पास ऑप्शन ऐसा था जिसका सम कितना आ रहा है वो थर्टी सेवन आ रहा है, उसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन कितना हो जाएगा, ये ऑप्शन नंबर ये सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। तो आज की क्लास हमारी यहीं ख़त्म होती है। तो बच्चों बस मैं कहूँगी लास्ट में कि आप बस प्रैक्टिस करें अच्छे से, जितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे उतने आपके माइंड में लॉजिक्स आएंगे, ट्रिक्स आएंगी, तो उसके अकॉर्डिंग आप बस प्रैक्टिस करते जाएं और आप जो भी चाहते हैं आप, आपका एग्ज़ाम निकले, बस मैं ये चाहूँगी, उम्मीद करूँगी और टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री स्टार्ट होने वाली है, तो बस उसको अच्छे से इंजॉय करो और जो भी आपके रिजोल्यूशन लें उसको आ, मतलब आपके वो काम बने, ठीक है। तो उसके लिए शुक्रिया, चलो धन्यवाद, बाय बाय।